हेलो स्टूडेंट्स, अपन लोगों की अभी तक दो प्रॉपर्टीज़ हो चुकी है। कौन सी कौन सी? एक तो क्लोजर और एक डिस्ट्रीब्यूटिव। अब अपन लोगों को क्या पढ़ना है? अब अपन लोगों को दो प्रॉपर्टीज़ और पढ़नी है। एक अपन लोग पढ़ेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी और एक अपन पढ़ेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ओके स्टूडेंट्स, अब अपन लोगों को यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं तुम लोगों को डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी समझा रही हूँ, एक बार समझिएगा, वेट अ मिनट, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में ऐसा नहीं कि अप्लाई होती है कि नहीं होती है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होता है ना कि जैसे, अ, ब्रैकेट, ये सपोज आपका ए है, multiply by B plus, just a minute, A है मल्टीप्लाई बाय एक ब्रैकेट दिया होगा जिसमें बी प्लस सी दिया होगा। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या बोलती है ना कि अगर कोई ब्रैकेट है और बाहर कोई एक नंबर है जो वो ब्रैकेट के वो मल्टीप्लाई कर रहा है, तो ये जो नंबर है ना वो इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, ये जो नंबर है वो इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। मतलब A B, A multiply by B मतलब ए बी, फिर लिखेंगे यहाँ पे कौन सी साइन है वो यहाँ पे आएगी, plus A multiply by C, A C. आया स्टूडेंट समझ में? इसका सिंपल एग्जांपल और लेती हूँ, जैसे two multiply by three plus five दिया है, ठीक है। अपन लोग इसको डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हैं, कैसे? टू मल्टीप्लाई बाय ये एट, तो ये सिक्सटीन, ठीक है। और अगर तुम लोगों को बोला जाए कि, अ, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा के इसको सॉल्व करो तो कैसे हो जाएगा, two into three plus five दिया हुआ है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कैसे लगेगी, टू थ्री ज़ा, यहाँ पे पहले लिखो टू इंटू थ्री प्लस, अब क्या होगा, ये टू फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा, साइन बीच में कौन सी आएगी जो इन दोनों के बीच में, तो फाइव इंटू टू, तो ये क्या हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा और ये तुम्हारा टेन, ये तुम्हारा सिक्स, ये टेन, तो ये सिक्सटीन। ओके स्टूडेंट्स, अपन लोगों का आंसर आ गया। आगे देखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में। ओके स्टूडेंट, समझ आया अपन लोगों ने क्या किया, फर्स्ट समय, फर्स्ट टाइम में अपन ने क्या किया भाई, टू इंटू एट, तो आंसर आया सिक्सटीन। और सेकंड में क्या किया, two into three plus two into five, तो ये आ गया सिक्स प्लस टेन सिक्सटीन, दोनों में आंसर तुम्हारा सिक्सटीन आ रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे देखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का एक और एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। देखो minus three by four into two by three plus minus five by six, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस। तो मैं क्या लूँगी, पहले इन दोनों का एलसीएम ले लूँगी। हमेशा याद रखना एलसीएम प्लस या माइनस में हमेशा एलसीएम लिया जाता है, मल्टीप्लाई और डिवाइड में एलसीएम नहीं लिया जाता। इन दोनों के बीच में प्लस यूज़ हो रहा है तो इन दोनों के डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ेगा, इसलिए अपन एलसीएम लेंगे। थ्री और सिक्स का एलसीएम आ गया सिक्स, सिक्स एलसीएम आ गया तो अपन ये टू, ये थ्री, इन दोनों को भी अपन इस नीचे वाले को भी सिक्स बनाना है तो ये टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा फोर, ये तो ऑलरेडी सिक्स ही है तो ये फाइव का फाइव रहेगा, तो फोर प्लस माइनस फाइव, ये माइनस फाइव रहेगा।
प्लस माइनस माइनस तो four minus five minus one. छोटे नंबर में से बड़ा नंबर माइनस हो रहा है, हमेशा माइनस में आंसर आएगा। तो इसका क्या आएगा? ये आ जाएगा माइनस वन बाई सिक्स और बाहर क्या है? माइनस थ्री बाई फोर। तो ये वन जा जाएगा, ये टू जा जाएगा, तो क्या बचेगा? Minus one into minus one, minus minus cut हो जाएगा, तो वन अपॉन फोर टू जा एट। तो आंसर क्या है? वन बाई एट। यहाँ पे मैंने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ नहीं की, अब मैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करूँगी। डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या होगा? पहले ये और ये मल्टीप्लाई होगा, ये और ये मल्टीप्लाई होगा तो three by four multiply by two by three क्या हो जाएगा? थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है, थ्री थ्री कट, और फोर टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे क्या बचेगा? माइनस वन बाई टू। अब ये और ये मल्टीप्लाई होगा, ये minus three by four into minus five by six multiply होगा, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है, क्या हो जाएगा? Minus one into minus five, five बचेगा, फोर इंटू टू एट बचेगा। अब क्या हो रहा है, ये दोनों का एलसीएम लेंगे तो एट आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा माइनस फोर प्लस फाइव, तो क्या बचा? वन बाई एट। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या करते हैं, इस नंबर को इसके साथ भी मल्टीप्लाई करते हैं, इस नंबर को इसके साथ भी, जो भी आंसर आता है उसको, जो भी यहाँ पे साइन है, प्लस है तो प्लस करेंगे, माइनस है तो माइनस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ओके, ये समझ आया डिस्ट्रीब्यूटिव तुम लोगों को। अब आते हैं एसोसिएटिव पे। कम्यूटेटिव का ही पार्ट होता है एसोसिएटिव। एसोसिएटिव कम्यूटेटिव में क्या होता है, दो, दो नंबर के बारे में बात करते हैं, एसोसिएटिव में अपन तीन नंबर के बारे में बात करेंगे। कम्यूटेटिव किसमें किसमें अप्लाई होता है, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में। तो एसोसिएटिव भी किसमें अप्लाई होगा, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में, वो सब्ट्रैक्शन और डिवीजन में अप्लाई नहीं होगा। अ, देखते हैं उसमें अपन क्या होता था, A plus B is equals to B plus A. इसके अंदर देखो कैसे देखना है, इसके अंदर ऐसा बोला है A plus B plus C किसके बराबर होगा, A plus B plus C. मतलब मैं समझी नहीं, एक बार समझाती हूँ। जैसे कि तुमको दिया है two plus three plus five, तो ये क्या हो जाएगा, टू प्लस एट, ये हो जाएगा टेन, ठीक है। अगर मैं इसको इस तरह से करूँ, ब्रैकेट को मैं यहाँ पे लेके आ जाऊँ, तो आंसर क्या आता है देखते हैं, ये फाइव प्लस फाइव टेन आ रहा है ना दोनों में सेम, मतलब ब्रैकेट कहीं पे भी शिफ्ट हो जाएगी। पहले मैं टू प्लस थ्री को ऐड करूँ या मैं पहले थ्री प्लस फाइव को ऐड करूँ, आंसर तो सेम ही आ रहा है। मतलब तुम्हारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अप्लाई होती है होल नंबर, ये associative property whole number, integer और Rational नंबर तीनों के लिए सेम ही है, ठीक है स्टूडेंट्स। सब्ट्रैक्शन देखते हैं, क्या सब्ट्रैक्शन में भी ब्रैकेट शिफ्ट करने से कोई दिक्कत आएगी, देखते हैं। मैंने क्या एग्जाम्पल लिया है, five minus seven minus three, अभी मैं ब्रैकेट यहाँ पे रख रही हूँ, तो five minus seven minus three क्या हो जाएगा, फोर, तो आंसर क्या आ रहा है, वन, ठीक है। और अगर मैं लेती हूँ five minus seven minus three, अब मैं ब्रैकेट यहाँ पे ले लेती हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू माइनस थ्री, तो क्या आंसर आ रहा है, माइनस फाइव। अपना उसमें आंसर आ रहा था वन, इसमें आ रहा है माइनस फाइव, मतलब ये दोनों इक्वल नहीं आ रहे, मतलब माइनस में ब्रैकेट शिफ्ट करने पे आंसर बदल रहा है, मतलब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन में अप्लाई नहीं होती है। मल्टीप्लिकेशन में देखते हैं, अगर two into three into four है, पहले मैं टू इंटू थ्री को मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो सिक्स इंटू फोर, तो कितना आया ट्वेंटी फोर, ठीक है। अगर पहले मैंने थ्री इंटू फोर को मल्टीप्लाई किया होता तो ट्वेल्व इंटू टू, तो आंसर क्या आ रहा है ट्वेंटी फोर। देखो दोनों में आंसर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर आ रहा है, मतलब तुम्हारा यहाँ पे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अप्लाई होती है मल्टीप्लिकेशन में। डिवीजन में, डिवीजन में इस तरह से दिया हुआ है, देखो कि पहले four divide by two divide by two, पहले मैं यहाँ पे ब्रैकेट रख रही हूँ, तो फोर डिवाइड बाई टू कितना होता है टू, डिवाइड, फिर वापस divide by two, answer one आ रहा है, ठीक है। अब मैं ब्रैकेट को शिफ्ट कर रही हूँ, four divide by two divide by two, अब मैं ब्रैकेट यहाँ पे शिफ्ट कर रही हूँ तो क्या बचेगा four divide by two, two divide by two one, तो आंसर क्या आ रहा है फोर, इसमें आंसर आ रहा है वन, इसमें आंसर आ रहा है फोर, मतलब डिवीजन, डिवीजन के अंदर भी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अप्लाई नहीं होती, डिवीजन में भी आप ब्रैकेट को शिफ्ट नहीं कर सकते। जब दो नंबर हो तो कम्यूटेटिव, जब तीन नंबर हो तो एसोसिएटिव। सेम ये जो, ये जो, अ, अ, क्या बोलते हैं मेथड है वो तुम्हारी किसकी जैसी है, कम्यूटेटिव की जैसी है, बस यहाँ पे तीन नंबर है वहाँ पे दो नंबर है, ठीक है। ये प्रॉपर्टी और उस प्रॉपर्टी में कुछ डिफरेंस नहीं है, सिर्फ दो नंबर और तीन नंबर का डिफरेंस है। आते हैं रेसिप्रोकल के ऊपर। रेसिप्रोकल मतलब समझ आता है उल्टा, ट्वेंटी वन बाई एट दिया हुआ है, उसका उल्टा क्या हो जाएगा eight by twenty one, right students, ठीक है। अ, उससे पहले मेरे को तुम लोगों को रेसिप्रोकल समझाने से पहले कुछ और समझाना है, वो समझिए। ज़ीरो, ज़ीरो को अपन एडिटिव इनवर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? किसी भी चीज़ की एडिटिव आइडेंटिटी, मतलब किसी के अंदर ज़ीरो ऐड करते हैं तो आंसर वापस वो का वो आता है। मतलब अगर मैं वन प्लस ज़ीरो करूँगी तो वन मिलेगा, टू प्लस ज़ीरो पर करूँगी तो टू मिलेगा। मतलब जो भी नंबर के अंदर अपन ज़ीरो ऐड करते हैं तो वापस अपन को वही नंबर मिल जाता है। इसीलिए ज़ीरो हर नंबर का क्या है? एडिटिव आइडेंटिटी है। कौन सी आइडेंटिटी? एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। और रोल ऑफ वन की बात करते हैं। अगर मैं किसी भी नंबर के साथ वन मल्टीप्लाई करूँ तो वापस मुझे वही नंबर मिल रहा है, दिख रहा है, तो इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। किसी के साथ भी वन मल्टीप्लाई करो तो मेरे को वापस वही नंबर मिल रहा है, तो वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। किसी को भी अब किसी के अंदर ज़ीरो ऐड कर रहे हैं तो वापस मेरे को वही नंबर मिल रहा है, इसीलिए वो एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। एक अब आते हैं नेगेटिव नंबर पे। नेगेटिव नंबर मतलब टू का नेगेटिव क्या होता है? माइनस टू। क्या होता है? माइनस टू। अब टू माइनस टू क्या हो जाएगा? ज़ीरो। दो नंबर को माइनस करने पे ज़ीरो आ रहा है, रोल ऑफ ज़ीरो क्या था? वो एडिटिव है, राइट। मतलब ये माइनस टू क्या है? एडिटिव इनवर्स है टू का। वापस एक बार समझना, मैंने बोला टू का ऑपोजिट होता है माइनस टू, इन दोनों को माइनस करने पे आंसर क्या आ रहा है? ज़ीरो।
जो नंबर को माइनस करने पे आंसर ज़ीरो हुआ, उस नंबर को बोलते हैं एडिटिव इनवर्स। तो पूछा जाए कि टू का एडिटिव इनवर्स क्या है तो उसका ऑपोजिट नंबर माइनस टू। ठीक है स्टूडेंट्स, वापस एक बार याद कर लो। अगर दो नंबर दिए हुए हैं, एक नंबर दिया हुआ है, उसका पूछा है कि उसका एडिटिव इनवर्स क्या है। एडिटिव इनवर्स वो नंबर है जो उस नंबर को अंदर से माइनस करने पे ज़ीरो हो जाएगा। सपोज माइनस टू दिया, इसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, प्लस टू। इन दोनों को अगर प्लस माइनस करेंगे आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। जो दो नंबर को प्लस माइनस करने पे आंसर ज़ीरो हो जाता है वो तुम्हारा एडिटिव इनवर्स है, वो एक दूसरे के क्या है, एडिटिव इनवर्स है। ओके स्टूडेंट्स, अब मेरे को तुम लोगों को एक और चीज़ समझानी है, रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल मतलब क्या, ट्वेंटी वन बाई एट का रेसिप्रोकल क्या होगा, एट बाई ट्वेंटी वन। अब एक बार एक काम करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देखो, आ रहा है आंसर वन। अपन ने अभी तो पढ़ा था रो रो रोल ऑफ वन क्या था, वो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। मतलब जो दो नंबर को एक दूसरे से मल्टीप्लाई करने पे आंसर वन आ रहा है वो एक दूसरे के क्या है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। क्या है वो लोग, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। वापस रेसिप्रोकल मतलब क्या होता है, उल्टा। हमेशा याद रखना, अगर वो नंबर और उसके उल्टे वाले नंबर को मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या आना चाहिए, वन। और अगर आंसर वन आ रहा है तो वो उल्टे वाले नंबर को अपन क्या बोलेंगे, रेसिप्रोकल ऑफ गिवन नंबर। क्या बोलेंगे, reciprocal of given number. Okay students, अपन लोग है ना इसके बाद कल से एक्सरसाइज चालू करने वाले हैं। कुछ भी डाउट हो अभी तक तो मुझे पूछ लेना। डिस्ट्रीब्यूटिव समझ आ गया, डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या होता है, ये नंबर इससे भी मल्टीप्लाई होता है, ये नंबर इससे भी मल्टीप्लाई होता है। एसोसिएटिव में मैंने बता दिया, जैसे कम्यूटेटिव में दो होता है, एसोसिएटिव में तीन होते हैं। एसोसिएटिव एडिशन और मल्टीप्लिकेशन पे अप्लाई होता है, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन पे अप्लाई नहीं होता है। रेसिप्रोकल मतलब किसी चीज़ का उल्टा, अगर दो उस नंबर और उसके उल्टे वाले नंबर को मल्टीप्लाई करने पर आंसर वन आ रहा है तो वो दोनों एक दूसरे के मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी है। और मैंने क्या समझाया, role of zero, role of zero की किसी भी नंबर में जीरो ऐड करने पे आंसर वही आता है, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करने पे आंसर वही होता है। तो जीरो को एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं, वन को मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी बोलते हैं। और नेगेटिव नंबर देख लीजिए, टू का नेगेटिव नंबर माइनस टू है, इन दोनों को माइनस करने पे आंसर जीरो हो गया। अगर दो नंबर को माइनस करने पे आंसर जीरो हो जाता है मतलब वो दोनों एक दूसरे के क्या है, एडिटिव इनवर्स है। क्या है, एडिटिव इनवर्स है। देखा ना जीरो, ये देखो ये जीरो जीरो का रोल यहाँ पे अपन ने देखा हुआ है, ठीक है। जीरो का रोल क्या है, एडिटिव आइडेंटिटी, इसीलिए जीरो यहाँ पे क्या, ये अगर दोनों का आंसर जीरो आता है तो ये क्या है, एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, अपना यहाँ पे खत्म हो गया ये सारा पार्ट, कंसेप्ट सारे खत्म हो चुके हैं। अब कल से अपन लोग सम्स चालू करेंगे। Okay students, bye.